स्वागत है गाइस आप सबका हमारे चैनल पर, मैं Akash Singh और अभी हम लोग जा रहे हैं Master league में। तो गाइस शुरू करने से पहले कह दूँ, अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई कर लो, क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस हम लाते रहते हैं। तो आज भाई हम लोग गए Master league में, हमने कुछ ऐसे Pokemon चूज़ किए जो स्पेशल अटैक टाइप हो ज़्यादातर, ठीक है। जैसे हमने ग्राउडॉन रखा हुआ है, सुइकून रखा हुआ है और थंडरस भी रखा हुआ है, ठीक है। थंडरस नेस्टी प्लॉट के बाद और टॉन्ट के साथ बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। और हमने फोर्ट्रेस भी रखा हुआ है बस तंग करने के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं मैच में। मैंने मूव सेट्स लगा दिए हैं, अब बस मैच का इंतज़ार है। पहला मैच ये रहा, सामने है ड्रैगोनाइट और हमारे पास सुइकून है। तो मैं यहाँ पर मूव कुछ वेस्ट करूँगा नहीं, मैं जल्दी से Pokemon ले आऊँ फोर्ट्रेस, क्योंकि भाई ड्रैगोनाइट है तो नेक्स्ट Pokemon कुछ आएगा इसके पास शायद डिफॉग होगा नहीं, मेरे को देख के लगता नहीं ये एक्सट्रीम स्पीड या फिर ये जैप कैनन इस्तेमाल कर रहा है। तो हम लोग यहाँ पर टॉक्सिक स्पाइक स्पाइक ये सब लगा देते, ठीक है। तो गाइज मैं यहाँ पर पहले आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर रॉक पॉलिश इस्तेमाल किया गया है किया हूँ, ठीक है। मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि भाई रॉक पॉलिश अटैक मतलब स्पीड प्लस टू होने के बावजूद हम सेकेंड जा रहे हैं। ये इफेक्ट है पैरालिसिस का, ठीक है। आप, आपका Pokemon अगर पैरालाइज होता है तो हमेशा सेकेंड अटैक करते हैं, फ़र्क नहीं पड़ता आपका स्पीड कितना है, स्पीड सिक्स है फिर सेवन है, कुछ भी है, ठीक है। अगर आपका Pokemon पैरालाइज हो गया तो वो हमेशा सेकेंड ही अटैक करेगा। तो ये फ़ायदा होता है पैरालिसिस का, ठीक है। तो हमने स्पाइक्स बिछा दिया, अब हम स्विंग लेके आते हैं जल्दी से, इस ड्रैगोनाइट का खेल करते हैं ख़त्म। हमने दो बार आटो मूव लगाए हैं, बस हम रेस्ट इस्तेमाल करते हैं, उसके बाद हम लोग लगाते हैं स्लीप टॉक, ठीक है। तो ये बुरा होता है कभी कभार स्लीप टॉक के साथ कि आपका जो वन हिट किल मूव होता है मैक्सिमम टाइम जाता है, मेरे हिसाब से अभी तक मैंने जो देखा हुआ है। अब सामने है स्टीलिंग्स, हमारा स्पेशल अटैक इंक्रीज़ हो चुका था और स्टीलिंग्स का खेल ख़त्म। अब भाई यहाँ पर रेस्ट लगाना ज़रूरी है क्योंकि ये Pokemon जो है स्लैक ऑफ यूज़ करता रहता है। तो हम लोग स्लीप टॉक लगाते हैं और देखते हैं क्या हिट होता है। चलो इससे शेयर कोल्ड हिट हुआ और उसका Pokemon जो गया। अब ये Pokemon थोड़ा सा अच्छा है, ये थोड़ा तेज़ भी है, वैसे आप देख सकते हो, और ये बहुत ज़्यादा शातिर था। ये स्काई अटैक यूज़ कर रहा था जिससे एक टर्न बाद अटैक होता है, तो मेरे कुछ मूव्स ही वेस्ट हो रहे थे यहाँ पर, ठीक है। और देख सकते हो मेरे दो दो आटो मूव वेस्ट हो चुके हैं। अब वो शेयर कोल्ड भी हमारा मिस हो रहा है। ये Pokemon थोड़ा सा तंग कर रहा था मेरे को, ठीक है। तो अब मैं यहाँ से Pokemon जल्दी से बदल देता हूँ और लेके आते हैं हम लोग थंडरस। थंडरस लेके आते हैं ताकि हम लोग उसे टॉन्ट लगा पाएँ। उसके बाद नेस्टी प्लॉट के साथ थंडर बोल्ट ऐसे कुछ मारेंगे। पर भाई ये स्काई अटैक बहुत ज़्यादा तंग कर रहा था मेरे को बार बार। चलो एक थंडर बोल्ट तो हिट हुआ, और एक बार थंडर बोल्ट लगाने की कोशिश करेंगे। पहले हम लोग टॉन्ट कर देते हैं ताकि रूस्ट फिर से इस्तेमाल ना कर पाए। नेस्टी प्लॉट, अब बारी है थंडर बोल्ट की। तो चलो ये पैरालाइज हो चुका है, एक और थंडर बोल्ट और इसका काम हो जाएगा ख़त्म। हो तो जाना चाहिए, चलो हो गया। यह होता है फ़ायदा गाइज पैरालिसिस का, अगर आप किसी को पैरालाइज कर देते हो तो उसका स्पीड बहुत ज़्यादा स्लो हो जाता है। अब टॉक्सिक स्पाइक स्पाइक्स अपना काम कर रहे हैं, इस वे वाले का काम ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है, बस थोड़ी देर मेरे को इंतज़ार करना है। तो थंडरस ने अपना काम बखूबी निभाया गाइज। अब वक्त है ग्राउडॉन को लेके आने का। ग्राउडॉन हम लोग यहाँ पर काल्पमाइन इस्तेमाल करेंगे। मैं नहीं चाहता एक ही हिट में जाए, मैं चाहता हूँ ये सारे Pokemon जितने भी उसके बच्चे हुए हैं एक एक हिट में ख़त्म कर दे। तो काल्पमाइन इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। एक बार हमने किया, एक और बार करता हूँ क्योंकि ये तो स्लो स्लो अपना ही मर जाएगा, वो वाइल उसको मारने की जरूरत पड़ेगी नहीं।
एक दो बार और कर लेते हैं। हो सकता है एंड में जो Pokemon हो थोड़ा तगड़ा हो या फिर इसको बचा के रखा गया, मतलब कुछ होगा स्पेशल उसमें। तो अब वक्त है रेस्ट इस्तेमाल करने का। एचपी हमारी कुछ लो हो चुकी है। अब स्लीप टॉक रेस्ट है। इस ग्राउंड पर गाइस मेरे हिसाब से सही मूव सेट यही बैठता है। R2 move रख दो, रेस्ट, स्लीप टॉक और काल माइंड, बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है। बस ख़राब तब होता है जब सामने फ्लैश फायर के साथ कोई Pokemon होता है, जैसे कि आप देख लो चारिजार्ड हो, तो थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाएगा आपके लिए। चलो आगे थंडरस था तो ठीक है, तब मैं भी सोच रहा था कुछ अच्छा Pokemon होगा, तो ये भी बहुत अच्छा Pokemon है गाइस। एक बार टॉन्ट नेस्टी प्लॉट के साथ अच्छा काम करता है, पर ग्राउडन उससे कहीं ज़्यादा बेहतर था हमारा। अभी नेक्स्ट ये भाई यहाँ पर पालकिया स्टॉपर हमारे पास कोई नहीं है, तो मैं शेयर कोड लगाता हूँ। चलो लकीली हिट हो गया, नहीं तो ये अकेला हमारे पूरी टीम को ख़त्म कर देता। मेरे पास कोई ऐसा Pokemon नहीं है जो उसे रोक पाता। यहाँ सामने हमारे नूब रहे हैं, तो वीनोसॉर हमने रखा हुआ है जिसके पास एबिलिटी है जिसे वो सोएगा नहीं, और हमने नेस्टी हमने जो है इन्फेस्टेशन दिया हुआ है, तो उसे ट्रैप करने की कोशिश करते हैं सबसे पहले। मैं नहीं चाहता ये जाए, पर वो चला जाता है, हाथ में था ये। अब ये है तो भाई लीच सीड लगा देता हूँ मैं। अब Pokemon बदल देते हैं, हमने लीच सीड लगाया हुआ है तो एचपी हमारी थोड़ी सी रिकवर होती भी रहेगी, और मैं टॉक्सिक स्पाइक लगा देता हूँ ताकि जो डार्क रहा है अगर वो आता है तो हमारा काम हो जाए। तो ठीक है, अब हम Pokemon चेंज करते हैं गाइस। मैं जल्दी से ग्रोडॉन लेके आता हूँ और कालमान इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि हमारे अगेंस्ट में जो Pokemon है वो एक स्पेशल अटैक टाइप Pokemon है, ठीक है। तो काल माइंड है तो उसका इस्तेमाल करना बनता है। मैं एक बार काल माइंड लगाता हूँ, सामने है हरियामा। तो भाई पिछली बार मेरे को याद है इसका बेली ड्रम था, इससे अटैक हमने बूस्ट कर लेता है बहुत ज़्यादा, तो रिस्क नहीं लेते, उसको ख़त्म कर देते हैं। सामने डार्क रहा है, स्लीप टॉक और गया। एक और उसका डार्क रह गया, एक और डार्क रहा है इसके पास। भाई कितने डार्क रखे हैं इसने, ठीक है चलो एक और डार्क है, पर वो तो ऐसे भी डेड हो जाएगा। हमने टॉक्सिक स्पाइक ने अपना काम किया रखा है वहाँ पर। हमें कुछ देर Pokemon बदलते रहने होंगे, पर मेरे पास वीनोसॉर है तो मेरे को डार्क बॉडी से डरने की ज़रूरत है नहीं। मैं डायरेक्ट जी मूव लगाता हूँ, मेरे को लगा ये Pokemon बदलेगा, ठीक है बदलता भी है, और इस Pokemon डैमेज लगता है। चलो ये ट्रेनर चला गया। ऑब्वियसली मैक्सिमम ट्रेनर जब देखते हैं सामने डार्क यूजर्स देखते हैं उनके सामने कैसा बंदा है जिसके पास डार्क स्टॉपर है या फिर कैसे Pokemon, तो वो बैटल करते नहीं चले जाते हैं। हमारी टीम भी मेरे को शायद वीनोसॉर बना लेना चाहिए, पर भाई इतना ज़्यादा टाइम वेस्ट करके एक Pokemon बनाओ इस लेवल पे, तो उससे अच्छा मैं एस्केप बटन ही दबा दूँ, ज़्यादा अच्छा लगता है मेरे को। थोड़ा हम लेज़ी हो चुके हैं अब। जी मूव मेरे को लगा कोई और Pokemon नहीं लाएगा, स्नोलेक्स रखेगा वो, पर क्लॉस्टर लेके आया जिसका स्पेशल अटैक स्पेशल डिफेंस बहुत ज़्यादा नीचे है। अभी सामने टरंटोर है और मैं स्पाइक्स वगैरह बिछाता हूँ, ठीक है। तो भाई टरंटोर ज़्यादा कोई प्रॉब्लम होगा नहीं हमारे लिए, बस मैं स्पाइक्स वगैरह बिछाते रहता हूँ, और क्योंकि हमारे पास रैपिड स्पिन है, दूसरा कोई मूव नहीं है। मेरे को शायद जैप कैनन रखना चाहिए था, ज़्यादा अच्छा रहता, पर रैपिड स्पिन हमने इसलिए रखा हुआ है ताकि अगर कोई दूसरा स्पाइक्स यूज़र आता है तो हम लोग क्लियर कर पाए फील्ड को, ठीक है। हर चीज़ के लिए रेडी रहना पड़ता है गाइस यहाँ पर। और चलो स्पाइक्स वगैरह हो गए, मैं जी मूव लगाता हूँ। हम लोग ऑलमोस्ट डेड ही हैं, हमारे मरने का वक्त आ चुका है। चलो वो ड्रेस खत्म। अब मैं लेके आता हूँ हमारी इस फाइटिंग Pokemon को। डार्क टाइप मूव झेल तो सकता है ऑब्वियसली, मेरे को तो यकीन है, पर देखते हैं। इलेक्ट्रिक टाइप था यार ये, फाइटिंग कॉम्बो वाला नहीं था, ठीक है। चलो गया एक Pokemon. अभी भी हमारे पास सुइकून है और शायद टिक जाए रैपिड स्ट्रगलर के अगेंस्ट, तो देखते हैं जी मूव लगाते हैं।
और वहाँ से जी मूव आया और हम बच गए, पर वो ख़त्म। स्पाइक्स टॉक्सिक स्पाइक्स भी बिच चुके हैं, तो फ़ायदा हमारे लिए हो चुका है, ठीक है। वीनसौर लेके आता हूँ, तो यहाँ पर प्रॉब्लम होगा तो मैं जल्दी से टॉक्सिक लगा देता हूँ। ये फेरी टाइप Pokemon है तो टॉक्सिक जल्दी मारेगा। इन्फेस्टेशन भी लगाते हैं हम लोग, ट्रैप कर देते हैं। मैं नहीं चाहता ये भागे, और एक बार सिंथेसिस करता हूँ पर मैं फ्लिंच हो जाता हूँ, ठीक है। अब Pokemon बदलने का वक्त आ गया है गाइज, नहीं तो हमारा वीनोसौर चला जाएगा। होप उसके पास अगर डार्क होगा तो प्रॉब्लम हो सकता है हमारे लिए। तो मैं वीनोसौर को सेव कर रहा हूँ। यहाँ पर मैं टॉन्ट लगाता हूँ, मैं नहीं चाहता ये Pokemon रूस्ट वगैरह इस्तेमाल करे, पर वो बदल देता है और लेकर आता है स्नोरलैक्स। हमारे पास हमारा वीनासौर है, मैं जल्दी से वापस लेके आता हूँ और उसका जो एच पी है रिकवर कर लेंगे, ठीक है। पर उससे पहले वो Pokemon बदल देता है और लेके आता है इससे। घोस्ट टाइप मूव इसके पास बहुत ही ताकतवर होता है गाइस। ये देखो एक हिट, हमारा खेल खत्म। मैं जल्दी से लेके आता हूँ ग्राउडॉन को और कालमाइंड इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। सामने स्नोरलैक्स है तो हमें Pokemon बदलने की जरूरत पड़ेगी नहीं। मैं कालमाइंड इस्तेमाल करता हूँ, मैं खड़ा रहता हूँ, वो Pokemon बदलता है और लेके आता है इसे। भाई ये ऑलरेडी पॉइजन है तो मैं और एक बार कालमाइंड इस्तेमाल करता हूँ। चलो उसके बाद रूस्ट भी था तो हमारे लिए कोई प्रॉब्लम है नहीं। आपके पास रूस्ट भी है तो हम लोग अपना स्पेशल अटैक स्पेशल डिफेंस हमने इंक्रीज़ कर लिया है। अब एक एक हिट आपका एक एक टीम का Pokemon ख़त्म होगा। अब देखते हैं नेक्स्ट कौन है। चलो इस Pokemon के पास अच्छा खासा मूव है तो मैं एक, एक बार लगा देखता हूँ आर टू मूव, ठीक है। रेस्ट लगा लेते हैं, मैं नहीं चाहता हमारा Pokemon जाए। अब बारी है स्लीप टॉक की। तो इससे क्या होता है गाइज, मतलब जो हमने मूव सेट रखा है इससे ये फ़ायदा होता है कि आपका डिफेंस स्पेशल अटैक भी इंक्रीज़ हो सकता है और are to move जिसका पीपी बहुत कम होता है वो बार बार आप इस्तेमाल भी कर सकते हो, ठीक है। चलो भाई वो तो गया, उसका सिर्फ दो Pokemon बचे हैं जिसमें से एक ग्रास टाइप Pokemon है, ठीक है, स्नोरलैक्स है, तो इसका खेल ख़त्म। आखिरी Pokemon कौन सा है वो देखते हैं। चलो भाई ये भी हम लोग जीत गए। तो होप गाइस वीडियो आपको अच्छी लगी और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।